नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आसीज राजिंदर कुमार और मैं आपको एक ऐसी खबर बताने जा रहा हूँ जिससे दिल्ली वालों की नीद उड़ सकती है नीद क्यों उड़ सकती है दरसल आज रात बद्रातरी के समय पर दिल्ली पुल हो गया था और इंद्रा गांडी जी आई इंटरनेशनल एरपोर्ट है उसके टर्मिनल 3 के एक पिलर नमर 4 के पास एक बैक दिखा और बैक के वास पुलिस एकदम सत्के में आई उसके बाद उन्होंने चानवीन सुरू कर दी और लगों रात एक बजे वाक्या हुआ और उस करने की कोशिश की जा सकती है या किस तरीके से जो साजस रची जा रही ती दिल्ली को दहलाने की वह सुरच्चा एइंसी ओ दिल्ली पुलिस के कहले जिए जो चतुराई के लिए उनकी निकरहनी के तौर पर नाकाम हो गई क्योंकि अगर वो आटी एक का बैक हाथ नहीं कि इसके पीछे किसका हाथ है यह अभी तक क्लियर नहीं हुआ है लेकिन पुलिस रानमीन में लगी हुए है कि आखिर यह बैग इतनी तमाम सुरच्चा के बावजूद दिल्ली एरपोर्ट पर आया कैसे क्योंकि आपको पता है कि इंटरनेस्टल एरपोर्ट है यहां देश इस तरीके से बारी मातरा माठीक को बरामत करने के लिए उन्होंने बड़ी सतरक्ता से काम लिया और उसमें कामयावी हासिल कि अबी तक यह पूरी तरीके से मालम नहीं हुआ है कि इस बैग के पीछे यहां तक आडेक्स पहुशाने के पीछे किसका हाथ है और इसका कौन ज बैग सामने आता है तो यह बी साफ हो जाता है कि तरीके से बैग भरा आडेक्स इंत्रश्राष्ट yol के मन्सूवें थीक नहीं है और और दिली को दहलाने की पूरी कोशिश कर रहे है लेकिन सुरक्ष्य एजंच ओ दिल्ली पुलिस की पर परनामा होने वाला था उसको दिल्ली पुलिस उस्रच्छा एजंसी उन्हों रोक दिया है और अब कहीं न कहीं दिल्ली पुलिस और सतर्ग होगी क्योंकि इस तरीके से जब आडएक्स को बैग मिलता है तो कई ऐसे और इलाके हैं दिल्ली में यह हाई एलेट पहले दिवाली स से पहले जारी किया गया था और वहाँ जो आतंकी है उन्हें निस्ताना बना सकते हैं तो ऐसे में दिल्ली पुलिस उस्रच्छा एजंसी इस पूरे मामले की च्छानवीन में लगी है क्या कि किसी और इलाके में ऐसे आडएक्स के बैग या और कोई बारूद जिससे दिल्ल को देहलाने की कोशिश की जा सके महजूद है या नहीं खेर इस मामले सुल्ली जो भी अपडेट आएगी मों आपको देता रहूंगा आप देखते लिए इनकबर तन्यवाद इनकबर चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूल